नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का C I T N C R T के लाइव इंटरेक्शन प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ धर्मेंद्र सिंह। आज Sanskrit विषय लेकर हम आपके सामने आए हैं कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए, और ये है एकांकी। बड़ा मज़ा आने वाला है और इस एकांकी को किस तरीके से मंचित किया गया है वो शब्दों से, ज़ुबान से और एक्सप्रेशंस के साथ भी हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। एक्सपर्ट भी हमारे साथ जुड़ गए हैं और आप लाइव सेशन से हमारे जुड़ना चाहते हैं तो आप N C E R T official YouTube channel पर हमारे इस प्रोग्राम से लाइव जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं तारुफ करा देता हूँ अपने, अ, अपने एक्सपर्ट का। Please welcome doctor Abha Jha, PGT Gargi Sarvodaya Kanya Vidyalaya, Green Park, New Delhi. स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो सबसे पहले हम ये देखें कि एकांकी तो अपने आप में एकांकी ही है। मदालसा जो आप एक कैरेक्टर हमारे सामने आज लेकर आई हैं, तो आज हम अ, सारे लुत्फ उठाने वाले हैं। तो शुरू करते हैं मदालसा की कहानी एकांकी के माध्यम से।
जी, धन्यवाद धर्मेंद्र जी। आ, यह जो पाठ अभी हम जिस पर चर्चा होने जा रही है वह है मदालसा। यह एक पौराणिक पात्र है।
हम्म हम्म
पुराण में इसकी चर्चा हुई है। वहाँ जो इनकी चर्चा हुई है वह है एक आदर्श पत्नी, आदर्श माता और एक स्वतंत्र व्यक्तित्व की स्वामिनी, बिल्कुल पूर्णतः शिक्षिता ब्रह्मवादिनी मदालसा की। उस समय प्राचीन काल में शिक्षा दीक्षा स्त्रियों के लिए और पुरुषों के लिए भिन्न नहीं थी। वैदिक काल, समस्त वेद का, उपनिषद का जो काल है, वहाँ शिक्षा, पुरुष की शिक्षा में और स्त्री की शिक्षा में कहीं कोई अंतर नहीं था।
हम्म
उन्हें भी बिल्कुल उसी भांति शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार था, जीवन का निर्णय करने का अधिकार था। बाद में मध्यकाल में आते आते स्त्रियों की स्थिति दयनीय हो गई, हम आप सभी जानते हैं।
हम्म जी जी।
लेकिन अब वह मध्यकाल भी बीत चुका है और आधुनिक काल में स्त्रियां फिर पढ़ने लिखने लगी हैं। कुछ उदाहरणों को कुछ को छोड़ दें तो स्त्रियों की शिक्षा दीक्षा पर बहुत अच्छा काम हो रहा है। लेकिन अब क्या हुआ है कि इस स्थिति में स्त्रियों ने जब पढ़ना लिखना शुरू किया, उन्हें उचित और अनुचित का ज्ञान होना शुरू हुआ।
हम्म
उन्होंने देखा कि मेरे अधिकार क्षेत्र क्यों काट दिए गए थे, मेरा अधिकार क्षेत्र यह होना चाहिए।
हम्म
जब इस बात का ज्ञान हुआ तो यहाँ आकर के थोड़ा सा संघर्ष की स्थिति बन जाती है।
राइट।
वह संघर्ष क्या है? वह नारी फेमिनिज्म के नाम से, नारीवाद के नाम से जिसे आप जानते हैं।
हम्म
ठीक है, पुरुषों ने हमारे स्त्रियों के ऊपर अत्याचार किया, पुरुषों ने उन्हें बंद करके रखा, लेकिन उसके लिए कोई एक पुरुष तो दोषी नहीं था, वो समाज की स्थितियां थी उस समय ऐसी।
हम्म राइट।
तो अब उस पुरुष को दोष देना या यह कहना कि भाई भाई तुम लोगों ने इतने दिनों तक शोषण किया और इस वजह से यह जो विवाह नाम की जो संस्था है यह बिल्कुल बेकार है, तो यह थोड़ा सा गलत है।
हाँ हाँ।
इसी एकांकी दृष्टि, एकांगी जो दृष्टि है, एक तरफा जो दृष्टि है, उसको दूर करना इस पाठ का उद्देश्य है।
जो शिक्षित हैं आप, बहुत अच्छी बात है, आपने जो चीज़ देखी आप उसको निरपेक्ष विवेचन कीजिए। क्या सभी पुरुष ऐसे हैं?
हम्म।
क्या आपके पिताजी भी ऐसे थे? तो उस निरपेक्ष विवेचन करने के, करने की प्रेरणा दे करके फिर उसके बाद आप निर्णय लीजिए। आपको लगता है कि यह पुरुष सुसंगत है तो आप उसका चयन कर सकती हैं और इस व्यवस्था में मूलतः कोई दोष नहीं है।
हम्म।
और व्यवस्था में, व्यवस्था के अंतर्गत आने पर सामाजिक पृष्ठभूमि के कारण, सामाजिक संकीर्णताओं के कारण हो सकता है कुछ चीजें आ गई पहले, लेकिन अब उसका बदला लेने का समय नहीं है, मिलजुल करके परिवार चलाने की बात है।
बिल्कुल।
तो यह उद्देश्य खास करके मदालसा पाठ में मैडम का रहा है, मैडम गही जी का, और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से यह कहलवाया उसके, जब वह कहती है कि भाई तुम विवाह कैसे करोगी, कब, उसकी दो सखियों के वार्तालाप से यह नाटक शुरू होता है।
हम्म।
तो वो कह रही है कि तुमने तो बहुत पढ़ाई कर ली, अब तुम विवाह कर, नहीं करना चाह रही हो, ऐसा क्या कारण है? तो उसका जवाब है कि अहम विवाह बंधनम स्वीकर्तुम ना इच्छा में।
हम्म।
तो फिर सखी पूछती है कि किं करिष्यसि तदा, तब तुम क्या करोगी? तो स्पष्ट है उसके जीवन का, यह बड़ा तारीफ के लायक है कि उसके जीवन का लक्ष्य स्पष्ट है। क्या है? आचार्येति पदम प्राप्य शिष्येभ्य जीवन कलाम शिक्षयिष्यामि।
हम्म।
आचार्य का पद पा करके मैं शिष्यों को जीवन कला की शिक्षा दूंगी।
शिक्षा दूँगा। वेरी गुड।
तब उसका एक, तब जो आता है प्राचीन कालिक जो मान्यता है वह आती है सामने। तो उसकी सखी कहती है यथा लता सहकारम अवलंबते, जैसे कोई लता आम के वृक्ष का आश्रय लेती है, उसी प्रकार स्त्री भी जो है वह जीवन यात्रायाम कमपि सहचरम अपेक्षते, जीवन यात्रा में भी उसे भी किसी सहचर की आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
फिर जवाब देती है शिक्षिता स्त्री की नहीं, ऐसी बात नहीं है कि मैं लता नहीं हूँ कि मुझे आम के वृक्ष का सहारा लेने की आवश्यकता पड़ती है।
हम्म।
तो वो कहती है स्वयं समर्था जीवन पथे चली तुम, मैं तो स्वयं समर्थ हूँ अपने जीवन पथ पर चलने के लिए, ना कस्यापि संकेत है नर्तितुम शक्नोमि, मैं किसी के संकेतों पर नाच सकती हूँ ऐसा नहीं है।
हम्म।
आपको लगेगा जैसे आज की आज की कोई शिक्षिता लड़की बोल रही है कि भाई ना, अगर ऐसी विवाह बंधन ऐसा है कि मुझे दूसरों के इशारे पे ही चलना पड़ेगा तो मैं इस विवाह बंधन से अस्वीकार करती हूँ। तो जी, तो उसके बाद ठीक है, अब ये सुन रहा है पीछे से शत्रुजीत का पुत्र ऋतध्वज, ये कहानी सुन रहा है, इसके पीछे कि भाई इतनी सुंदर स्त्री है, इतनी शिक्षिता है, इतने तर्कों से अपनी बात कर रही है, लेकिन आखिर ऐसा क्या है इसके मन में जो बार-बार पुरुष के विरोध, हाँ, पुरुष विरोधी कुंठा है उसके अंदर।
राइट। बोल दीजिए। हम्म। पुरुष विरोधी कुंठा। हम्म। हम्म। हम्म।
तब वो उदाहरण खुद देती है कि पत्नी स्वाम संपत्तिम मन्यमानः, पत्नी को अपनी संपत्ति मानता हुआ युधिष्ठिरः तम द्यूते हारितवान।
हम्म। हम्म।
युधिष्ठिर ने उसे द्यूत में हारा। कैसे हारा भाई? तू अपने शरीर का मालिक है, तुमने अपनी पत्नी को दांव पर कैसे लगाया?
हम्म। राइट।
या फिर और क्या किया, और अत्याचार कहाँ हुआ? हरिश्चंद्र स्वपत्नी जनसंकुले मार्गे विक्रीतवान।
हम्म।
उसने क्या किया, हरिश्चंद्र ने अपनी पत्नी को भीड़ बड़े बाजार में बेच दिया। ये क्या स्थिति है?
हम्म।
मैं तो इस स्थिति को बिल्कुल ही स्वीकार करने को तैयार नहीं हूँ।
ठीक है, ये वो कुंठा थी जो जिस बात को वो उजागर करने की कोशिश कर रही हैं।
हाँ, तो यह जो यह जो स्थिति थी, तो ये कह रही है, उसकी सखी समझा रही है कि नहीं भाई, सारे पुरुष तो एक जैसे नहीं हो।
इंटरेस्टिंग।
अब लगा जो वो पीछे से सुन रहा है ऋतध्वज, जो नायक है इस नाटक का, उसे लगा कि अब ही जाना चाहिए। तो आकर के पहले अपना परिचय देता है कि मैं सत्रजीत का पुत्र ऋतध्वज हूँ और आपसे मिलने की इच्छा से यहाँ आया था और आप दोनों की वार्ता के वार्तालाप को सुन करके मैं यहाँ पर पहुंचा हूँ। अब लेकिन एक प्रश्न है मेरा इससे, अगर आपकी अनुमति हो तो मैं कहूँ।
जरूर।
तो उसने कहा कि हाँ बोलिए क्या है? तो कहा कि किम गंधर्व राज विश्वावसु महाभागाः अपि स्वपत्नीं युधिष्ठिर इव हारितवन्तः, हरिश्चंद्र इव विक्रीतवन्तः।
हम्म।
क्या विश्वावसु महोदय ने भी अपनी पत्नी को युधिष्ठिर की तरह हार दिया था या हरिश्चंद्र की तरह बेच दिया था? तो एकस्य अपराधस्य, किसी एक ने अपराध किया और उसके लिए सर्वा जाति दंड्या इति विचित्र न्यायः खलु तो, तव सख्या। अरे एक के अपराध के लिए संपूर्ण जाति को दंडित करने का जो न्याय है, ये तो विचित्र न्याय है, ये तो मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि ये क्या है।
हम्म। हम्म।
तब फिर जो सखी जो उसे प्रेरित कर रही है विवाह के लिए, वह कहती है कि अब जवाब दो भाई, अतिथि राज पूछ रहे हैं कि एक के अपराध के लिए क्या समस्त पुरुष जाति को दंडित किया जाना चाहिए?
हम्म। हम्म।
तो कह रही, सीधे सीधे पूछती है कि आपकी स्त्री स्वतंत्रता के विषय में आपकी दृष्टि क्या है, कैसी दृष्टि है, स्त्री विषयिनी दृष्टि का अस्ति?
हम्म।
तो कह रहे भाई मैं तो यही मानता हूं कि माता एव प्रथमा आचार्य, कि माता ही बच्चे की सबसे पहली आचार्य, सबसे पहली शिक्षिका होती है, यह मेरा मानना है।
हम्म, राइट।
और नारी एव समस्त सृष्टेः निर्मात्री, नारी ही समस्त सृष्टि की निर्मात्री है। मैं तो ये नहीं सोचता कि मैं युधिष्ठिर की बात ऐसा करूंगा, तो लेकिन मैं मेरे कहने से तुम क्यों स्वीकार कर लोगे?
हम्म।
मैं कहता हूँ कि माता है आचार्य सबसे पहली या सृष्टि की निर्मात्री है, तो मेरे कहने से तुम स्वीकार तो करोगी नहीं। तो मैं तैयार हूँ किसके लिए? परीक्षार्थम उद्यतः अस्मि, मैं परीक्षा के लिए उद्यत हूँ, मैं जांच के लिए उद्यत हूँ तुम्हारे सामने।
हम्म। ठीक है।
तो जांच करोगी कैसे? जब तुम मुझे स्वीकार करोगी पति के रूप में, तभी तो तुम जांच कर सकती हो। तब मदालसा कहती है कि हाँ ठीक है, अगर आपकी यह दृष्टि है तो मैं विवाह करने को तैयार हूँ।
इससे पहले कि आप उनका विवाह उनके साथ कराएं, एक प्रश्न यहीं पर उठता है। वो प्रश्न ये है कि जो ये विषैली दृष्टि है पुरुषों के विरुद्ध मदालसा की जो हम बात कर रहे हैं, आखिर ऐसा क्यों है?
जी।
वो आपके हिसाब से क्या वो सही है या फिर वो गलत है? ये प्रश्न मैंने अपने स्टूडेंट की तरफ से आपके से जानना चाहता है।
हाँ। हाँ हाँ जरूर जरूर, ठीक है। यह सवाल उठना चाहिए कि मदालसा की स्त्री विषयिनी दृष्टि क्या थी।
हम्म।
तो उस दृष्टि पर सबसे पहले तो वह शिक्षिता थी और बिल्कुल ही अपने पर विश्वास था उसको। लेकिन जैसे युवावस्था में होता है कि आपने किताबी ज्ञान तो ले लिए, लेकिन व्यावहारिक ज्ञान तो है नहीं।
जी।
आपने जीवन के एक पक्ष को देखा, जीव इस समाज में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही पहलू हैं।
राइट। दोनों पक्ष हैं, बिल्कुल।
तो उसने नकारात्मक पहलुओं को देखा और उसे लगा कि भाई ऐसे ही होते हैं पुरुष। लेकिन यहाँ यह सोचने की जरूरत है कि आपके घर में जो आपके पिताजी दिखाई दे रहे हैं, आपके घर में जो आपके दादाजी हैं या चाचा जी हैं, क्या सभी ऐसे हैं?
हम्म।
तो जब आपको दस व्यक्ति ऐसे नहीं दिखाई दे रहे और एक दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब संपूर्ण समाज तो खराब है नहीं।
हम्म।
तो थोड़ी सी परिपक्वता की कमी वहां पर मदालसा के अंतर्गत है।
हम्म।
और उसकी सखी जब उसे समझाती है तो चूंकि यह बहुत पढ़ी लिखी है और सखी उतनी पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन जैसे उसमें एक जिसे कहते हैं कि अहंकार नहीं है, ऐसा नहीं है कि दूसरों की बात मुझे नहीं मानना है।
हम्म। हम्म।
जैसे ही ऋतध्वज ने यह प्रश्न किया, क्या आपके पिताजी जिसका आप इतना अधिक आदर करते हैं या आपके गुरु जिसका आप इतना अधिक आदर करते हैं, क्या उन्होंने भी ऐसा काम किया?
हम्म।
तो फिर किसी एक दो के उदाहरण को देख करके आप ऐसा क्यों कर रही हैं? तो उसके चरित्र में यह खूबी है कि तुरंत उस बात को एक्सेप्ट करती कि नहीं, ये तो मेरी सोच गलत थी।
बिल्कुल। गलत है ये।
और यही लेखिका का उद्देश्य भी है कि आजकल यह जो नारीवादी सोच ने क्या किया है, स्त्रियों की दृष्टि को एकांगी बना दिया है कि नहीं, चीजों को देखो, समझो, उचित और अनुचित का निर्णय करो, उसके बाद निर्णय लो। ऐसा नहीं कि हर जगह नेगेटिविटी है, हर जगह पॉजिटिविटी है, ऐसा नहीं है।
हम्म।
यही दृष्टि रही है। और मदालसा तो एक ऐसी चरित्र है ही, प्राचीन काल में भी समादृत रही हैं। और इस निर्णय के बाद किसी के गुण को, किसी के विचार को स्वीकार करने की क्षमता के बाद तो यहाँ भी समादरणीय हैं।
आई थिंक कि ये बहुत अच्छा एक्सपेक्ट है। बराए मेहरबानी उन्होंने इस चीज़ को समझा कि नहीं, कहीं ना कहीं गलत है और आ, मतलब पूरे सिस्टम को आप उंगली नहीं उठा सकते किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति की वजह से कि ये ऐसे थे तो सारा जगत ही उसी तरीके का है।
नहीं उठा सकते।
इस सोच को बदला। खैर यहाँ पर तो निश्चित रूप से अप्रिशिएशन ऋतुराज को जानी चाहिए। आपने एकांगी दृष्टि उनको सही रास्ते पर लाने की बात की यहाँ पर इशारा किया। अब जो मेरा मूल प्रश्न यहाँ पर जा रहा है आधुनिक लेखन की लेखिका की दृष्टि में कि वो इस संदर्भ को जो कि पुराना है और एक कहानी एकांकी को हम जी रहे हैं, उसने आधुनिक संदर्भ में इसको कैसे जोड़ा?
जी जी। हम्म।
अगर हम आधुनिक परिस्थिति में इस विषय को कोट करके देखें या महिलाओं के साथ तो हम कैसे देख सकते हैं?
हाँ, मैं अपने उसी क्रम, उसी बात को, हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि आप भी एक महिला हैं इसलिए बड़ा साहस से प्रश्न किया है ये मैंने।
ये प्रश्न बड़ा लेखिका, मैंने पहले कहा कि आधुनिक लेखिका हैं, सेवानिवृत्त हैं, लेकिन सबसे पहला जो है बहुत अच्छी चीज़ है एक तो शिक्षा।
हम्म। जी।
शिक्षा क्या है, मनुष्य को सही और गलत गलत क्या है इसका ज्ञान देती।
का जी जी राइट राइट
तो शिक्षा आवश्यक है। हम लेखिका का यह उद्देश्य भी है कि स्त्री को शिक्षिता होना चाहिए। पहले तो थी ही, बीच को हम क्यों लें, हम अब शिक्षित हो रहे हैं तो हमें आगे बढ़ना है।
जी राइट राइट हम्म। हम्म।
दूसरा क्या है कि उस शिक्षा को उन्होंने बड़े अच्छे से किया है कि हम और उसको स्वतंत्र निर्णय लेने की लेने का अधिकार भी है, अधिकार भी है और उसमें क्षमता भी है।
आज़ादी होनी चाहिए राइट राइट राइट
कह रही कि नहीं, मैं विवाह बंधनम ना स्वीकरिष्यामि।
हम्म।
और आज भी आप देख सकते हैं, आपने मिलाने की बात की तो आज भी देख सकते हैं कि पढ़ लिख कर के लड़कियां अधिकांश कहती कि नहीं जी हम तो नहीं करने जा रहे, क्यों करें, जब वो अपने को स्वामी समझता है तो हम तो स्वामी मानने को तैयार नहीं है और आपका आपकी ये व्यवस्था करती है तो हम तो नहीं करते।
<laughs> हम्म।
तो यहीं पर लेखिका, मैंने कहा कि कलाकार जो होता है युग की सृष्टि और सृष्टा दोनों ही होता है, तो उन्होंने यही दूर करने की कोशिश की है कि ठीक है तुमने पढ़ लिया, तुमने तुम में स्वतंत्र निर्णय लेने की क्षमता है, लेकिन जब तुम इतना बड़ा निर्णय लो तो तुम थोड़ा सा ठहरो, विचार करो, देखो कि क्या समाज ऐसा है, क्या सारे ही खराब हैं, उसके बाद तुम निर्णय लो।
हम्म। हम्म। राइट।
तो समाज में प्रचलित उस दृष्टि को भी दिखाना लेखिका का उद्देश्य है। स्त्रियों के मन में बढ़ती जा रही एकांगी दृष्टि को दूर करना भी लेखिका का उद्देश्य है। और तीसरा, समाज का जो विखंडन हो रहा है, हर जगह अहम जो है, उस अहम को दूर करना भी लेखिका का लक्ष्य है।
हम्म।
यहाँ पर मदालसा निस्संदेह स्वतंत्र निर्णय लेती है, लेकिन उसमें अहम नहीं है।
हम्म।
यह नहीं है कि मैं बड़ी हूँ इस वजह से मैं, उसने पूरी तौर पे उसको स्वीकार किया है। उस अहम से दूर रहना जो समाज के विखंडन का विखंडन का कारण है, परिवार के विखंडन का कारण है, यह भी लेखिका का उद्देश्य है। और साथ ही मैं इसके साथ यह जोड़ना जोड़ देना चाहूँगी कि लेखिका ने अपने नाटक के माध्यम से प्राचीन और अर्वाचीन का बड़ा ही सुंदर समन्वय किया है,
निश्चित रूप से आपने प्राचीन और अर्वाचीन दो चीज़ें यहाँ पर रखी।
दोनों का बड़ा ही अच्छा समन्वय किया है।
एक हमने मीराबाई का भी नाम सुना है और हम मदालसा साहब दोनों को एक दूसरे के मुखालिफ रखकर देखने की कोशिश कर रहे हैं और एक सेंस यहाँ से डेवलप ज़रूर होगा।
हम्म।
देखिए, कहीं ना कहीं उनके मन में ये बात थी, उनके जो स्वामी थे उन्होंने श्री कृष्ण को आराध्य माना कि यही मेरे स्वामी हैं, और यहाँ पर जो स्वामी हैं वो ऋतुध्वज बाद में आए, जो उन्होंने उनकी आंखों से वो पर्दा हटाया।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं एक चीज़ ये कि उनको भी इस चीज़ का बुराई था कि एक समाज है, शोषित वर्ग है महिलाओं के लिए खास तौर से, यहाँ पर भी स्थिति वही है, लेकिन दोनों में जो एंड आ रहा है वो बड़ा पॉजिटिव आ रहा है कि उन्होंने भक्ति को स्वीकार करते हुए उसी को उपासना के तौर पर लोगों तक पहुंचाया, और यहाँ पर एक सही सोची सोच के तहत ऋतुध्वज ने किस तरीके से मदालसा के दिमाग से वो चीज़ हटाई कि नहीं, आप सबको इस तरीके से कोट नहीं कर सकते।
हम्म हम्म हम्म
कितना ज़रूरी है, प्रश्न अब ये है, कितना ज़रूरी है कि आप उस सोच को बदलते हुए जब ये स्वीकार करें कि हाँ यहाँ पर मैं गलत थी या गलत था, और फिर उसको आगे की तरफ आगे बढ़ना।
ये बेहद ज़रूरी है। यह बेहद ज़रूरी है कि अपन अपनी शिक्षा को चिंतन के माध्यम से, चिंतन, मनन और निदिध्यासन, ये शिक्षा के उद्देश्य होते हैं। तो चिंतन के माध्यम से अपने उद्देश्य को बदलना या दूसरे की बात को स्वीकार करना, यह बहुत ही आवश्यक होता है। तो आपका जो प्रश्न था कि लोगों की बातों लोगों की बातों को हम किस तरह से स्वीकार करें, उसमें लेखक की क्या भूमिका है, जहाँ तक मैं समझ पाई शायद यही प्रश्न था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो लेखक जो है वो समाज को इस तरह से बनाता है, इस तरह से अपने प्रभावी चरित्रों के माध्यम से कि जन सामान्य को लगा यह तो मेरी ही कहानी है, मैंने शायद यहाँ निर्णय लेने में थोड़ी सी गलती की थी, शायद मुझे इस तरह का निर्णय लेना चाहिए।
हम्म।
वो सीधे सीधे नहीं कहता, वो कहते हैं ना कि जब कोई बीमार होता है तो दवा की जरूरत होती है, तो कड़वा कैप्सूल उसे नहीं रुचता है, लेकिन अगर शुगर कोटेड कैप्सूल अगर आप उसे दे दें तो खाएगा शौक से।
हम्म। राइट। हम्म।
तो यह जो है पूरा है कि आपको दूसरे चरित्र के माध्यम से बताया जा रहा है कि चीजों को निरपेक्ष होकर के देखने की आवश्यकता है, और निरपेक्ष रूप में देखने के बाद अपनी शिक्षा का उपयोग तर्कों से करके आप निर्णय लेंगे तो आप सही निर्णय लेंगे, समाज को जोड़ने का काम करेंगे, क्योंकि शिक्षा कभी भी तोड़ने का काम नहीं करती है, शिक्षा हमेशा ही जोड़ने का काम करती है।
बिल्कुल सही।
तो जोड़ने के लिए, समाज को जोड़ने के लिए दोनों को ही लचीले रूप की आवश्यकता है। यहाँ ऋतध्वज भी लचीले रूप को लेकर के आए हैं और मदालसा का चरित्र भी लचीला है।
हम्म। जी।
जहाँ उनमें कमी थी उन्होंने स्वीकार की और उन्होंने इस बंधन को जो, लेकिन अपनी शर्तों पे, ये नहीं कि वहां भी कंप्रोमाइज नहीं है।
राइट।
पूछ लिया कि भाई स्त्री विषयिणी दृष्टि आपकी क्या है, वह दृष्टि देखने के बाद ही उन्होंने हाँ कह, कहा है। और बाद में यह कथा तो बाद में जाती है कि उन दोनों का जीवन बड़ा ही अच्छा रहा है और उन्होंने अपने संतानों को बड़ा ही ज्ञानी बनाया है।
हम्म हम्म।
ये तो एक अच्छी बात हुई। देखिए कठोर और लचीले का जो समन्वय आपने बताया वो तो हमारे संविधान की भी एक विशेषता है। शिक्षा मनुष्य को विनम्र बनाती है, उद्धत बनाती है, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। मैं समझता हूँ कि इस पर भी आप थोड़ा प्रकाश डालें।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। शिक्षा तो निस्संदेह विनम्र बनाती है, निस्संदेह विनम्र बनाती है, निस्संदेह, इसमें कहीं कोई दूसरा नहीं है।
निसंदेह, ऑब्वियसली नो डाउट। <laughs> एग्जैक्टली।
विद्या ददाति विनयम विनयाद याति पात्रताम पात्रत्वात् धनम आपनोति धनात् धर्मम ततः सुखम।
हम्म हम्म।
आप लोगों ने Sanskrit जिसने पढ़ी है, बहुत प्रारंभ में ये बात कही कि अगर हम विनम विनम्र नहीं हैं तो हमारी विद्या प्राप्ति में कहीं न कहीं कोई न कोई कमी है।
हम्म।
तो विद्या सबसे पहले विनम्र बनाती है। दूसरा एक उदाहरण आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा और बल्कि देखा होगा कि फल वाले जो वृक्ष होते हैं वो क्या है, झुक जाते हैं।
झुक जाते हैं। हम्म।
तो बड़ा अच्छा श्लोक है Sanskrit में, तो इस तरह के सुभाषितों की भरमार है कि नमन्ति फलिनो वृक्षाः नमन्ति गुणिनो जनाः शुष्क वृक्षाश्च मूर्खाश्च न नमन्ति कदाचन।
जी जी। हम्म हम्म।
सूखे पेड़ और मूर्ख जो है कभी नहीं झुकते, लेकिन फल फलिनो वृक्षा, फलदार जो वृक्ष होते हैं वो झुक जाते हैं, और गुणिनो जना, गुणी लोग जो हैं वो भी झुक जाते हैं।
<laughs> एक एक उदाहरण से कोट करके देखें इसको, बोलते हैं कि जब तेज आंधी आती है तो जो नरम पेड़ होते हैं वो झुक जाते हैं तो बच जाते हैं, जो अकड़ के खड़े रहते हैं उनका समूल नाश हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म, हम्म।
ऐसा यही बात।
बिल्कुल बिल, बिल्कुल आपने दांत और जीभ का उदाहरण भी पढ़ा होगा।
<laughs> हम्म।
तो इसको जो इस पाठ में भी इस बात को दिया गया है कि वो कहती है मदालसा को, जब सखी कहती है कि तुम तो सर्व विद्या निष्णाता हो, सभी विद्याओं निष्णात हो गई हो, तो कहती है ना ज्ञान उदधिस्तो अनंत पारो गभीरश्च।
हम्म।
ज्ञान की जो उदधि है, ज्ञान का जो समुद्र है वो अनंत पार है और गंभीर है।
हम्म।
और मैंने क्या किया है, मया सागर तटे स्थित्वा कानिचन बिंदवः एव प्राप्ता अद्यावधि। मैंने तो सागर के तट पर खड़े होकर के कुछ बूंदें ही हासिल की हैं, मैंने तो कुछ नहीं पाया।
हम्म।
तो यहाँ भी वह विनम्रता दिखलाती है, जबकि वो सभी विद्याओं में निष्णात है। तो इसमें तो कोई शक ही नहीं है कि विद्या अगर हम में, आप में, किसी भी व्यक्ति में है तो वह विनम्र होगा, इसमें कोई संदेह की कहीं गुंजाइश ही नहीं।
एक एक साहित्यकार हैं, उन्होंने एक एक छोटी सी लाइन कही है, इस से जाकर उसका कनेक्शन जुड़ रहा है, इसलिए मैं उस बात को पढ़ रहा हूँ कि ठुकरा कर दरिया की नवाजिश फिरता रहा मैं सहरा में, और प्यास का जब एहसास हुआ तो सारा दरिया सूखा था।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्या किया जाए? I think कहीं ना कहीं जाके बात फिट बैठ रही है वहाँ पे।
हम्म।
मैं चाहता हूँ इसको आप दोबारा से बोलें ताकि हमारे जो बच्चे हैं क्लास ट्वेल्थ के, उनको इस बात का बेहतर समझ हो।
मैं बच्चों के लिए ये कहना चाहूँगी कि ज्ञान का जो आकाश है वह विस्तृत है, अनंत है।
हम्म, निश्चित रूप से।
तो आप प्रतिदिन कुछ न कुछ कुछ न कुछ लेने की कोशिश करें और ज्ञान पाने के बाद कभी भी यह नहीं समझें कि आपने बहुत कुछ पा लिया।
हम्म।
आपको लगता है कि आपने पा लिया, जितना जो नहीं पाया था वो पाया, बेहतर है, लेकिन ज्ञान का आकाश इतना बड़ा है कि आपको हमेशा ही जिज्ञासु होकर के प्रयत्नशील होना चाहिए और आप हमेशा प्राप्ति करने के लिए लगे रहें, लेकिन कभी भी अहंकार ना पालें।
हम्म हम्म। निश्चित रूप से।
अगर आप में अहंकार आ गया तो इसका मतलब कि आपके ग्रहण में कुछ ना कुछ कमी है, आपके विद्या में कुछ ना कुछ कमी है। तो आप इतने उदाहरण देखते हैं ऋषि मुनियों से लेकर के आजकल भी इतने बड़े वैज्ञानिक हैं, इतने बड़े शिक्षाविद हैं, सबका उदाहरण आप देखते हैं, इतने विनम्र हैं। तो विनम्रता आपके जीवन का अभिन्न अंग होना चाहिए और यही विनम्रता आपको जीवन के रास्ते, आपके जीवन के रास्ते को भी बहुत बहुत आसान बनाएगी।
निश्चित रूप से अभी भी हमारे पास पाँच से सात मिनट का समय बचता है। पौराणिक कथाओं का भी एक, एक उदाहरण इसमें भी हम देख सकते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम राम आखिर क्यों थे और रावण कितने ज्ञानी थे, बाद में जाकर हश्र क्यों हुआ, तो अहंकार था जो उनको लीड हुआ, कहीं ना कहीं अहंकार नहीं होना चाहिए, जैसा कि हमारे एक्सपर्ट ने बताया। टेक्स्ट बुक की तरफ फिर से चलते हैं और इस समय में और देखें कि क्या कुछ वहाँ से निकलना निकलता है मदालसा के सापेक्ष में।
मदालसा की जो यह कथा है इस एक इस नाट्य पाठ के माध्यम से, उसमें स्त्री विमर्श का आधुनिक रूप है।
हम्म। राइट।
यह स्त्री विमर्श का आधुनिक रूप है। विमर्श का मतलब यह नहीं होता है कि नारी के ही बारे में सारी बातें कही जाएं, उसके ही पक्ष में सभी निर्णय दिए जाएं।
हम्म।
यह नारी विमर्श अवश्य है, उसके क्या अधिकार हैं, उसके क्या कर्तव्य हैं, इस पर बात है।
जी।
शिक्षा के प्रसार पर बात है, नारी के स्वतंत्र निर्णय की भी बात है कि ऐसा नहीं है कि जीवन के छोटे-छोटे बच्चा कोई चीज़ खरीदता है, जब माँ-बाप होते हैं तो उसकी रुचि का ख्याल रखते हैं, उसके जीवन का सबसे अहम निर्णय होता है। बड़ी विडंबना है कि आज के युग में भी इस बात पर चर्चा होती है कि जब सबसे अहम निर्णय होता है उस वक्त हम बच्चे को साइड पर रख देते हैं।
हम्म।
आखिर जब हमने उसे शिक्षा दी, उसे इस लायक बनाया कि वह सही और गलत का विवेचन करके सही निर्णय ले सके, तो वह निर्णय उसके पास क्यों नहीं?
हम्म। बिल्कुल।
जबकि प्राचीन काल में हम देख रहे हैं गार्गी मैत्रेयी से लेकर के भामती भारती, बहुत सारे उदाहरण हमारे पास हैं कि उनके साम उनको सारे अधिकार थे।
हम्म।
यह कहने की जरूरत स्त्रियों को ना पड़े कि मैं यहाँ रोकी जा रही हूँ और मेरा भाई यहाँ रोका नहीं जा रहा है।
राइट।
तो स्त्री विमर्श का यह रूप है जिसमें शिक्षा पर बल है, स्त्री स्वातंत्र्य पर बल है, स्त्री अधिकारों पर बल है, लेकिन साथ ही साथ लेखिका की स्पष्ट दृष्टि है कि अधिकारों की बात बहुत ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन उसके साथ साथ हमारा कर्तव्य भी है और वह कर्तव्य क्या है? समाज को जोड़ने का, समाज को एक धागे में पिरोने का, एक अच्छी माँ बन करके समाज को एक अच्छा नागरिक देने का, एक अच्छी पत्नी बन करके घर को एक सुखमय वातावरण देने का।
हम्म।
यहाँ लेखिका बिल्कुल स्पष्ट है, किसी दुविधा में नहीं है, किसी तरह की दबाव में भी नहीं है कि भाई नहीं मदालसा की जो सोच है वह सही है या होनी चाहिए, नहीं।
हम्म।
और मदालसा के माध्यम से उन्होंने आज की युवतियों को, आज के युवकों को यह कहना चाहा है, सिर्फ युवतियों को ही नहीं, ऋतध्वज से भी उन्होंने कहलवाया है कि तुम्हारी दृष्टि क्या कहती है स्त्री के स्वाधीनता के विषय में।
हम्म। हम्म।
तो वो सीधे कहते हैं कि नहीं, मैं तो यही मानता हूँ कि माता सबसे माता ही पहले शिक्षिका होती है। साथ ही साथ यह भी कहा है कि गृहस्थी की जो बागडोर है वो उसकी स्वामिनी स्त्री ही होती है। यहाँ भी स्पष्ट दृष्टिकोण दिख, दिखलाया है लेखिका ने, और स्त्री को भी यह कहला, स्त्री के मुख से भी यह कहलवाने की कोशिश की है कि समाज में सभी पात्र बुरे नहीं हैं, अच्छे भी हैं, और उन अच्छों को देख करके ही निर्णय लेना चाहिए।
हम्म।
दो चार तो चावल में भी कंकड़ होते हैं, दो चार तो खराब हो सकते हैं।
हम्म,
इसलिए हमेशा ही संयोजक दृष्टि हो, विभेदक दृष्टि नहीं हो, जो आज के युग में इसकी बहुत आवश्यकता है।
निश्चित रूप
आप देखते होंगे कि नारी विमर्श के नाम पर समाज को तोड़ने का जहां काम हो रहा है, बस वो हाईलाइट होना यह समाज के लिए वांछित स्थिति नहीं है।
हम्म।
समाज के लिए वांछित स्थिति यह है कि हम जोड़ें, हम जोड़ें, जहां गलत है वहां बोले भी, ऐसा नहीं कि विरोध, यहाँ भी मदालसा के मुख से बुलवाया है, विरोध करवाया है, तो बोलने बोलें, बिल्कुल अन्याय का विरोध करें, लेकिन कभी भी अपनी दृष्टि को एकांगी नहीं रखना है।
ना कि तोड़ें।
समग्र दृष्टि से चीजों का विश्लेषण करके, उसका विवेचन करके, उसके बाद निर्णय लेने की बात, समाज को सही समाज बनाने की बात, मुख्य धारा में लाने की बात इस एकांकी के माध्यम से कही गई है।
बात भी कही गई और आपने इतने अच्छे अच्छे इश्यूज़ को कितनी सरल भाषा में भाषा में हमारे दर्शकों तक पहुंचाया, हमारे स्टूडेंट्स तक पहुंचाया। एक दो चीज़ें आपने बड़ी अच्छी बताई कि कैसे आधुनिक शिक्षा की जो आप बात कर रही थी, आधुनिक संदर्भ में जो स्त्री विमर्श का आपने मुद्दा उठाया लेखिका के माध्यम से या उनकी कहानी हम कहें, उनकी ज़ुबानी कहें, तो आजकल यही एक ट्रेंड शायद बदलता हुआ है कि कहीं ना कहीं चलिए अगर अपने आप में आप नहीं हैं तो फिर मैं आपका सहारा हूँ, अगर मैं नहीं हूँ तो आप हमारा सहारा हैं, तो फिर क्यों ना एक साथ मिलकर ही इस जीवन की लंबी यात्रा को, तवील सफ़र को साथ में चलकर तय किया जाए। तो ये था हमारा मदालसा के संदर्भ में एकांकी, जो कि Sanskrit सब्जेक्ट से कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए था। और मैं समझता हूँ कि समय की बाध्यता यहाँ पर होगी, नहीं तो और भी कुछ चीज़ें यहाँ पर हम जोड़ने वाले थे, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो इश्यूज़ यहाँ पर रखे गए उनके द्वारा हमारे एक्सपर्ट ने जितनी भी बातें आप तक पहुँचाई उससे आपके ज्ञान के चक्षु अवश्य खुले होंगे और स्त्री के प्रति या पुरुष के प्रति अगर आपकी कोई भी संकीर्ण सी विचारधारा है उसको ख़त्म करें और साथ में एक साथ चलने की ऊपर ध्यान दें तो मैं समझता हूँ जीवन सुखमय हो जाएगा।
यहाँ भी मैं Sanskrit का ही एक लाइन कोट करना चाहूँगी।
बिल्कुल।
संगच्छध्वम संवदध्वम समवो मनांसी जानता कि संगच्छध्वम वाली बात जो है साथ साथ चलें, संवदध्वम साथ साथ बोलें, समवो मनांसी जानताम, और दूसरों के मन को भी अपने ही मन की भांति समझें कि ऐसा नहीं कि हमारा हमारे लिए जो चीज़ें सुक्कर हैं वो दूसरे के लिए भी सुक्कर होगी, लेकिन हमें तो कड़वी बात अच्छी नहीं लगती, लेकिन दूसरे दूसरे को तो सम वो मनांसी जानता।
हम्म। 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 बोलें, राइट। हम्म।
इसी वैदिक वाक्य के साथ मुझे लगता है आज के इस पाठ का समापन किया जाए।
चलिए, आपने मेरा आधा काम पूरा कर दिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
तो
और thank you so much doctor Abha Jha, आपने अपना अमूल्य समय हमें दिया और कृतार्थ किया, अच्छी अच्छी बातें हमें बताई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस बात के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद धर्मेंद्र जी आपका भी। और।
और जितने भी दर्शक हमें देख रहे थे, सुन रहे थे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ पार्टिसिपेट करने के लिए। चलिए, हमारा तो खैर समय यहाँ पर समाप्त नहीं हुआ है क्योंकि नेक्स्ट सेशन जो है वो फिजिक्स के विद्यार्थियों के लिए है, क्लास ट्वेल्व। तो फिर कहीं मत जाइए, बने रहिए किशोर मंच के साथ और देखते हैं आगे की यात्रा किस तरीके से होती है। स्टे ट्यून्ड किशोर मंच।